मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, मेरे नालायकों, आज हम लोग चौथे वीडियो में देखेंगे calculas के कि त्रिकोणमिति फलनों को किस तरीके से सॉल्व करते हैं। त्रिकोणमिति फलन मैथ calculas में जब हम प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे होते हैं तो ये राहु केतु और शनि बन करके छा जाते हैं, और जब हम करने की शुरुआत करते हैं तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमारे सामने आती है। और calculas की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते समय कभी-कभी ये फील होता है कि हम त्रिकोणमिति लगा रहे हैं या calculas लगा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं यहां पर क्या है। अगर y बराबर sin x, तो ये फलन कब यूज होता है? जैसे कोई वस्तु सर्कुलर मोशन कर रही है, अपने धुरी पर घूम रही है कोई वस्तु, तो आप जानते हैं कि एक पूरा चक्कर करने पर वो 360 अंश पूरा करती है। अब ये सर्कुलर मोशन के साथ कोई हमें आउटपुट मिल रहा है, माने उस वस्तु के घूमने से हमें कुछ प्राप्त हो रहा है, और जो हमें रिजल्ट प्राप्त हो रहा है वो अलग-अलग एंगल्स पर वेरी कर रहा है, माने कभी कम हो रहा है, कभी ज़्यादा हो रहा है, कभी कम हो रहा है, कभी ज़्यादा हो रहा है। जैसे जीरो पर उस, उसका जो आउटपुट है जो हमें मिलेगा वो जीरो है, माने x की वैल्यू अगर जीरो रखते हैं तो y zero है, और x की वैल्यू 90, मतलब जब वो चौथाई घूम जाती है तो उसकी वैल्यू मैक्सिमम हो जाती है प्लस वन, और जब वो 180 होती है तो फिर से जीरो, और जब 270 होती है तो वो माइनस वन, माने उसका परिमाण उतना ही रहता है लेकिन उसका जो व्यवहार होता है वो विपरीत दिशा में हो जाता है। फिर 270 पे माइनस वन और 360 पर फिर से जीरो हो जाए। तो अगर हम इसका ग्राफ बनाते हैं तो ये ग्राफ हमें कुछ इस तरीके से मिलता है, और इस तरीके से बने हुए ग्राफ के लिए जो भी फलन हम यूज करना चाहें, माने जिस फलन को हम यूज करना चाहें उसे हम साइन कहते हैं। ये एक ऐसा कोड है जो x की दी गई इन वैल्यूओं पर तोड़ मरोड़ कर y को एक, जीरो, माइनस एक के बीच रखता है। अब हम x की कोई भी वैल्यू दें, अभी हम लॉग में x की वैल्यू दे रहे थे इसी तरीके से, तो उसकी वैल्यू अलग आ रही थी, और जब हम त्रिकोणमिति में यानी साइन के साथ ये वैल्यू दे रहे हैं तो वो अलग प्रकार की वैल्यू आ रही है। तो यही फलन है कि मतलब जब हम किसी चर को यूज करते हैं, स्वतंत्र चर में कोई मान देते हैं, तो हमें उस जिस वस्तु की हम तुलना कर रहे हैं, जैसे कोई वस्तु घूम रही है, अगर हम बात करें एक एसी जनरेटर की, तो जब एसी जनरेटर में उसकी कॉयल को मूव कराया जाता है तो मूव करने पर कॉयल के अलग-अलग सर्कुलर मोशन में, मतलब जब वो 90 अंश घूमी होती है, जब वो 180 घूमती है, जब 270 घूमती है, 360 घूमती है, तो हमें जो करंट रिप्लाई मिलता है जो हमें करंट मिलता है वो इस तरीके से वेरी करता रहता है। तो अब उसकी किसी स्थिति पर अगर हम उसके किसी रोटेशन के किसी पॉइंट पर अगर हम करंट की पोजीशन जानना चाहें तो हम कैसे करें? तो इसके लिए हमने एक फलन की रचना की और उस फलन को हम साइन कहते हैं। ऐसे ही कॉस है, ऐसे ही टेन है, सब कुछ ना कुछ रिप्रेजेंट करते हैं। तो चलो calculas में देखते हैं कि इसका रेट ऑफ चेंज कैसे निकालते हैं मैथमेटिकल फॉर्म में। तो वास्तविक रेखा गणित में इसकी वैल्यू होती है साइन इक्वल लंब बटे कर्ण, ठीक है। लेकिन समय के साथ साथ इसके बहुत सारे उपयोग हैं। तो चलिए रेट ऑफ चेंज निकाल करके देखते हैं कि क्या वैल्यू मिलती है। तो हम यहां पर डिफाइन करेंगे f x equal sine x f x plus h equal sine x plus h. अब d by d x of y equal limit h tending to zero. अब तक आप जान गए होंगे कि एच क्या है। एच वह सूक्ष्म वैल्यू है जिसको हम अपने एक्स में जोड़कर अपने स्वतंत्र चर का मान बढ़ा देते हैं। तो एफ एक्स प्लस एच वह वैल्यू होती है जो इस मान को बढ़ाने के बाद हमें बढ़े हुए रूप में प्राप्त होती है। तो यहां पे होगा f x plus h minus f x upon h, limit h tending to zero sine x plus h minus sine x upon h, limit h tending to zero. अब यहां पर sine x plus h minus sine x, जी हाँ वही त्रिकोणमिति वाला, यहां पूरे खेल त्रिकोणमिति के चलेंगे। अज्ञा-, अज्ञात वैल्यू को ज्ञात वैल्यू से ही ज्ञात, ज्ञात किया जाता है। तो यहां पर जो भी क्रियाकलाप किए जाएंगे वो त्रिकोणमिति से होंगे। अब आपको याद होगा sine C minus sine D class eleventh में हम पढ़ते हैं। Two sine sorry two cos x plus h plus x by two, और यहां पर होगा sine x plus h minus x by two upon h, limit h tending to zero two cos two x plus h by two, और यहां पर एक्स से एक्स निपट गया, कैंसिल हो गया, sine h by two, sorry sine h by two upon h. ये हो गया limit h tending to zero two cos. अब इसके एंगल्स की जो वैल्यू है इसकी, ये इसके हर को हम अलग-अलग करते हैं तो ये हो जाएगा x plus h by two और ये हो गया sine h by two upon h, ठीक है। अब यहां पर आगे हम करेंगे limit h tending to zero Two cos x plus h by two sine h by two upon two into h by two. यहां पर एक फलन कार्य करता है कि limit h tending to zero sine h upon h की वैल्यू वन पुट कर सकते हैं। कैसे, ये हम आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में, जरूर बताएंगे, लेकिन अभी सिर्फ इसको देखिए। तो यहां पे क्या होगा, sine h by two upon h by two limit h tending to zero पर इसकी वैल्यू वन हो जाएगी। तो यहां पर जो वैल्यू आउटपुट हमें मिलेगा वो होगा limit h tending to zero two cos x plus h by two into one by two, क्योंकि उसकी वैल्यू जो है वो एक हो चुकी है। अब यहां पे टू से टू कैंसिल हो जाएगा और लिमिट को अगर हम रखते हैं तो यहां पे हो जाएगा cos x plus zero equal cos x. तो अब हमें जहां पर भी ये प्रूव करना होता है कि d by d x of y, d by d x of sine x with respect to x, तो वहां पर हम डायरेक्टली यूज कर देते हैं cos x। अब आप जान गए होंगे कि sin x का अवकलज cos x किस प्रकार प्राप्त किया जाता है। इसे प्राप्त करके हम अपने जो आगे के प्रॉब्लम्स होंगे calculas की, उन्हें हम सॉल्व कर सकते हैं। हमारी इंटरमीडिएट की क्लासों में इस वैल्यू को इस तरीके से तब निकालते हैं जब हमें कहा जाए कि आप प्रथम सिद्धांत से अवकलन कीजिए, अवकलज प्राप्त कीजिए प्रथम सिद्धांत से। तब एक चैप्टर है हमारा, तो यहां पर हम साथ में डेरिवेशन भी सीख रहे हैं, निगमन भी सीख रहे हैं कि किस तरीके से sin x का cos x होता है और फार्मूले का उपयोग करना भी सीख रहे हैं। तो एक साथ हमारे दो काम हो रहे हैं। तो ये हो गया sin x का। अब चलते हैं, देखते हैं कि cos x का क्या होता है। तो बेटा राहु निपट गए, अब चलो केतु पे चलते हैं और देखते हैं केतु क्या करते हैं। तो y इक्वल cos x, इसका फलन कुछ इस तरीके से अगर हम ग्राफ बनाएं तो इसका ग्राफ कुछ इस तरीके से मिलता है। मतलब अगर वैल्यू जीरो पर मैक्सिमम है, 90 पर जीरो है, 180 पर मैक्सिमम है लेकिन परिमाण में बराबर है किंतु दिशा में विपरीत है, और 360 पर फिर से जीरो है, तो इस तरीके का अगर दो राशियों में तुलना करें, अगर किसी वस्तु के सर्कुलर मोशन, किसी घूमती हुई वस्तु के साथ जो भी उससे हम प्राप्त करना चाहते हैं उसका जो आउटपुट है कुछ इस तरीके से अगर दिखा रहा हो, ग्राफ प्रदर्शित कर रहा हो उनकी तुलना करने पर, तो किसी भी एंगल पर वो क्या आउटपुट देगा, इसके लिए हम निकालते हैं रेट ऑफ चेंज। तो चलिए देखते हैं।
Cos x का अगर हम रेखा गणित में देखें तो cos x equal होता है आधार बटे कर्ण, ठीक है। तो यहां पर हम रेखा गणित नहीं बल्कि calculas पढ़ रहे हैं, तो calculas के टर्म में हम करेंगे f x equal cos x, f x plus h equal cos x plus h, d by d x of y equal limit h tending to 0 f x plus h minus f x upon h, limit h tending to 0 cos x plus h minus cos x upon h। अभी रुके रहिएगा, अभी इसके क्वेश्चंस भी देखने हैं हमें। Limit h tending to 0 2 sin x plus h plus x by 2 sin, यहां पे यूज कर रहे हैं हम 2 sin c plus d by 2, c plus d by 2 और sin d minus c by 2 x minus x plus h by 2 upon h। Cos c minus cos d का फॉर्मूला होता है 2 sin c plus d by 2, जहां c और d cos के अलग-अलग एंगल्स होते हैं, और sin d minus c by 2 इस लास्ट टर्म में x जो d होता है उससे c minus होता है। Limit h tending to 0 2 sin 2x plus h by 2 और यहां पर ब्रैकेट खुलेगा sin x minus x minus h by 2 upon h। अब यहां पर x से x cancel कर देंगे, ये हो जाएगा limit h tending to 0 2 sin, इसके हर को अगर अलग-अलग किया जाए तो ये हो जाएगा x plus h by 2 और sin minus h by 2 upon h। तो साइन माइनस थीटा अगर एंगल नेगेटिव है तो वो पूरी वैल्यू को नेगेटिव कर देता है, तो यहां पर हमारी वैल्यू होगी limit h tending to 0 2 sine x plus h by 2 और ये वैल्यू हो जाएगी हमारी minus sine h by 2 upon h। तो भैया यहां 2 लगा लो, यहां 2 लगा लो। अब ये वैल्यू हो गई limit h tending to 0 minus 2 sine x plus h by 2 upon two into sine h by two upon h by two. जी हाँ, अब फिर से इसे एक करना है, limit h tending to zero sine h by two upon h by two. अगर त्रिकोणमितीय फलन में साइन का जो एंगल है अगर उसी से उसे विभाजित किया जाता है और वो जो वैल्यू होती है बहुत छोटी होती है, जो एंगल होता है बहुत छोटा होता है, तो इसकी वैल्यू एक आती है। तो यहाँ टू से टू निपटा दो, ये एक हो गया। अब वैल्यू बचेगी limit h tending to zero sine x plus h by two minus में इंटू वन। अब जब हम लिमिट को यहाँ पे यूज करेंगे तो minus sine x plus zero equal minus sine x. अब यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि rate of change of cos x with respect to x equal minus sine x. तो बच्चों ये हुआ आपका कॉस एक्स का डेरिवेटिव यानी अवकलज किस तरीके से हम साइन एक्स से प्राप्त करते हैं। ठीक है, आने वाली प्रॉब्लम्स में हम डायरेक्ट कॉस एक्स को माइनस साइन एक्स में यूज कर सकते हैं, जब तक कि ये ना कहा जाए कि आप प्रथम सिद्धांत से अवकलज को प्राप्त कीजिए या अवकलन करिए प्रथम सिद्धांत की सहायता से, तब आप इस तरीके से करते हैं। हमारे सारे फॉर्मूले इसी तरीके से निकाले गए हैं, यही हमारे पुरखों की देन है कि आज हमें सिर्फ इतना करना पड़ता है, वरना हर क्वेश्चन में आपको ये पूरा सिस्टम लगाना पड़ता। ठीक है, तो चलिए राहु हो गए, केतु हो गए, अब आती है बारी शनि की। तो हमारा तीसरा फ-, जो फलन है वो है y इक्वल टेन एक्स, और टेन एक्स का रेखा गणित में टेन की वैल्यू होती है लंब बटे आधार। तो यहां पे तो हमें डेरिवेटिव निकालना है, तो चलिए डेरिवेटिव निकालते हैं। F x plus h, f x equal tan x और f x plus h equal tan x plus h. Process same होता है हमारा, d by d x of y equal limit h tending to zero f x plus h minus f x upon, अब यहां पे डायरेक्ट एच भी लिख लेते हैं या फिर x plus h minus x करते हैं तो कट करके कैंसिल होकर के एच आता है। ये हो गया limit h tending to zero tan x plus h minus tan x upon h. अब यहाँ पर टेन की एक वैल्यू होती है, आपने पढ़ा होगा tan equal sine upon cos, तो यहाँ पर हम इसे उसी में तोड़ देते हैं, sine x plus h upon cos x plus h minus sine x upon cos x upon h. अब यहाँ पर हम इसका एलसीएम ले लेते हैं, तो ये हो जाता है limit h tending to zero sine x plus h into cos x minus sine x into cos x plus h upon h cos x plus h into cos x, limit h tending to zero. अब यहां पर देखो एक फॉर्मूला बन रहा है sine A cos B minus cos A sine B, तो यहां पर जो हम फॉर्मूला यूज करेंगे वो होगा साइन ए माइनस बी का। तो यहां पर ए जो है इस एंगल को कहेंगे और बी जो है वो इस एंगल को कहेंगे, तो sine x plus h minus x upon h cos x plus h into cos x. जी हाँ, बिल्कुल अब रेडी हैं हम लोग। यहाँ पे x से x cancel हो गया और आगे limit h tending to zero sine h upon h into one upon cos x plus h into cos x. अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ये वैल्यू हम पिछले दो बार से एक कर रहे हैं। Limit h tending to zero पर साइन एच अपान एच है तो ये जीरो हो जाए, ये वन हो जाएगी और यहाँ पर होगा limit one into one upon cos x plus h into cos x. अब यहाँ पर अगर हम एच के लिमिट को रख देते हैं तो होगा one upon cos x plus zero into cos x और ये वैल्यू हमारी बन जाती है one upon cos square x equal sec square x. जब इसे ऊपर लाएँगे तो ये सेक स्क्वायर एक्स में चेंज हो जाएगी। अब हम लिख सकते हैं कि rate of change of tan x with respect to x equal sec square x. ठीक है, तो इस तरीके से हम राहु, केतु और शनि तीनों को शांत कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, साइन एक्स का कॉस एक्स, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स और टेन एक्स का माइनस सेक स्क्वायर एक्स। ठीक इसी तरीके से इनके तीन उल्टे फलनों के अवकलन हम करते हैं।
ठीक है, तो उनके avkalan हम नहीं करेंगे, हम उम्मीद करते हैं उनके avkalan आप करेंगे। अगर आपको अगर नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट्स करेंगे, उस पर हम फिर से आपको वीडियो देंगे। तो फिलहाल अब इस पे जो प्रॉब्लम्स होती हैं, जो हमारी सवालें होती हैं, उनको करके देखते हैं कि उनको किस तरीके से करते हैं। और जो फलन के जो स्वतंत्र चर होते हैं वो अगर यक्स ना होकर के बड़े हो जाते हैं तो कैसे करते हैं, तो चलिए देखते हैं। बचे हुए तीन त्रिकोणमितीय फलनों का अवकलज d by d x of cot x का माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स होता है, d by d x of sec x का सेक एक्स टेन एक्स होता है, और d by d x of cosec x का minus cosec x cot x होता है। तो हमारे जो परीक्षक होते हैं, जो हमारा एग्जाम लेते हैं, अब वो इतने शरीफ तो हैं नहीं कि आपको डायरेक्ट ऐसे फलन देंगे और कहेंगे बेटा avkalan कर दो। ये तो प्रारूप है, ये तो तरीका है। अब हमें avkalan करते कैसे हैं? तो avkalan करने के लिए बेटा चाहे जो फलन हो, आपको चर को पहले सिंगल टर्म में बनाना होता है, एकल चर में परिवर्तित करना होता है, चाहे वो उस पर घात लगी हो चाहे जो कुछ हो। तो चलो त्रिकोणमितीय फलनों का देखते हैं। तो आपको ये तो मिलने से रहा कि sin x का avkalan करिए। अब हमें फलन मिलेंगे किस तरीके से? जैसे मान लीजिए क्वेश्चन है y equal sine x square. अब हमने पढ़ा कि sin x का cos x होता है, लेकिन sin x square को नहीं पढ़ा। अब हमारी जिम्मेदारी जो होती है, जो हमें सवाल को करना होता है, यही मूल चीज है कि हम सोचें कि एक्स स्क्वायर को हम कैसे करेंगे, क्योंकि हमें एक्स स्क्वायर का कोई फार्मूला नहीं बताया गया कि sin x square के साथ क्या किया जाता है। तो यहां पर हम अपने पुराने फार्मूले के रूप में क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर को टी मानेंगे, मतलब जो भी वैल्यू यहां पे डिस्टर्ब मिलती है उसे हम टी मानेंगे। तो टी मानने पर यह फलन क्या हो जाएगा, ये साइन टी हो जाएगा। लेकिन यहां पे एक चीज ये भी है कि विद रिस्पेक्ट टू एक्स है, माने जो भी चेंज करेंगे हम विद रिस्पेक्ट टू एक्स करेंगे। अब यहां पर होगा d by d x of y equal d by d x of sine t into, अब साइन t का कैसे करेंगे, क्योंकि यहां पर तो रेट ऑफ चेंज x के टर्म में दिखा रहा है, तो इसके लिए अब यहां पर जो भी वेरिएबल होता है वही वेरिएबल यहां भी होना चाहिए, तभी ये अवकलन हो सकता है, नहीं तो x का और t का आपस में कोई रिलेशन ही नहीं है। तो यहां पर क्या करेंगे, हम ऑपरेटर चेंज करेंगे dt by dt। अब यहां पर इस ऑपरेटर को इधर लाएंगे और इस ऑपरेटर को यहां ले जाएंगे, तो ये होगा d by dt of sine t into d t बटे डी एक्स। अब ये इंटरचेंज आपने कर लिया, तो जब साइन t का dt के सापेक्ष करेंगे तो अब हमें फॉर्मूला याद है, हमें फॉर्मूला याद है कि जब हम साइन एक्स का कर रहे थे तो वो कॉस एक्स में आ रहा था, तो साइन t का करेंगे। अब वहां पर साइन एक्स का आप एक्स के टर्म में अवकलन कर रहे थे तो कॉस एक्स आ रहा था, तो यहां पे साइन t का t के टर्म में करेंगे तो कॉस टी आएगा, तो यहां पे वैल्यू हो गई cos t into d t by d x. चूंकि t तो आपने मान रखा है इसलिए t के t की वैल्यू वापस आपको रखनी होगी, तो ये हो गया cos x square into d x square by d x. अब इसको अलजेब्रिक फलन में, माने त्रिको बीजगणितीय फलन में हमने पढ़ा है कि इसमें घात आगे आती है, तो ये हो गया cos x square into two x की पावर टू माइनस वन। अब इस तरीके से ये टू एक्स हो गया, तो ये हो गया two x cos x square, ये हमारा अवकलज। अब यहां पर हम क्या करते हैं, डायरेक्ट आपको दिखाते हैं। y equal sine x square था, चलो भाई कोई बात नहीं, dy by D x जब करेंगे तो यहां पे होगा d by d x of sine x square. अब जो एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है उसको इमेजिन कीजिए अपने दिमाग में कि वो केवल एक्स है, तो साइन एक्स का कॉस एक्स होता है, तो आप यहां पे कॉस एक्स स्क्वायर करिए, लेकिन एक्स का अवकलन एक होता है, तो जब एक्स हुआ करता था तो यहां एक होगा और उसे हम केवल कॉस एक्स लिख के छोड़ देते हैं, लेकिन एक्स स्क्वायर है तो इसका फिर से करेंगे टू एक्स। अब ये हो गया two x cos x square, ठीक है। तो ये हमारा इस तरीके से अवकलज मिला। अब हम चलते हैं, मान लीजिए कोई दूसरा फलन है, मान लेते हैं हमारा फलन है y equal cos tan x square, इस तरीके से बुक में दिया हुआ है। भाई देखो, बोर्ड वालों से शराफत की तो बिल्कुल उम्मीद मत करना, वो वही करेंगे जो जहां आप फंसेंगे। मैंने देखा है वो विकल्पी प्रश्नों में जो आंसर आप गलत लाएंगे, उन्हें पता होता है आप कहां गलती करेंगे और कौन सा गलत आंसर लाएंगे, और वो गलत आंसर भी आपकी उस जो आंसर शीट होती है उसमें वो विकल्प के रूप में मौजूद होता है। तो हम तो आपकी टांग वहीं पर तोड़ने की कोशिश करेंगे जहां आप फिसल रहे होंगे। जब आप संभल के चल रहे हैं तो वहां हम कुछ नहीं करेंगे। तो चलिए यहां देखते हैं। तो भैया कॉस का यक्स होता है, अगर कॉस का जो वेरिएबल है वो यक्स है तो माइनस साइन एक्स हमें पता है, लेकिन यहां तो यक्स की जगह टेन एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है, तो भाई हम इसे टेन एक्स स्क्वायर को पहले टी मान लेंगे। अब ये हो गया y equal cos t, लो बन गया सिंगल चर। अब सिंगल चर बनाने के बाद आप अवकलन शुरू कर सकते हैं, d y by d x equal d by d x of cos t. समस्या फिर वहीं फंसी है, यक्स के टर्म में टी का ना जी बिल्कुल नहीं, यक्स के टर्म में टी को निपटाया तो आप खुद निपट जाओगे। तो यहां क्या करना है, d t by d t से मल्टीप्लाई करना है और इसे इंटरचेंज करना है, इसे यहां लाना है और इसे यहां ले जाना है। तो d by d t of cos t into d t by d x. तो भैया कॉस टी का, सॉरी यहां पे टी होगा, कॉस टी का टी के सापेक्ष माइनस साइन टी, तो माइनस साइन टी हमने यूज कर लिया into d t by d x, value को वापस ले आओ, minus sine tan x square into d tan x square by d x. अब फिर कहानी फंस गई। टेन एक्स का हम जानते हैं सेक स्क्वायर एक्स होता है, लेकिन टेन एक्स स्क्वायर का तो अवकलन हमें पता ही नहीं है। तो टेन का प्रॉब्लम कहां खड़ी हो रही है, जो टेन का वेरिएबल है वो एक्स ना होकर के एक्स स्क्वायर है, तो भैया सिंगल टर्म में लाओ, एक्स स्क्वायर इक्वल कुछ नया मान लो पी, तो ये हो गया minus sine tan x square into d tan p upon d x into d p बटे डी पी। देखिए ध्यान रहे, हर बार आपको वेरिएबल चेंज करते रहना है, जिसके रिस्पेक्ट में आप कर रहे हैं उसे हर बार बदलना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा minus sine tan x square into, अब टेन पी का पता है, इसको इंटरचेंज करेंगे, इसको बदलेंगे, यहां पे लाएंगे तो ये होगा d tan p upon d p into d p by d x. अब आपको पता है कि टेन पी का डी पी के सापेक्ष सेक स्क्वायर पी, तो आगे देखते हैं minus sine tan x square tan p का sec square p into d p by d x. अब फिर वही प्रक्रिया, पी की वैल्यू को रखेंगे minus sine tan x square sec square x square into d x square by d x. तो भैया एक्स स्क्वायर फिर से बीजगणितीय फलन तक पहुंच चुका है। अब इसका करेंगे तो minus sine tan x square sec square x square into two x. तो पूरी वैल्यू निकल करके आती है minus two x sec square x square sine tan x square. तो इस तरीके से हमारा avkalan हुआ। अब आप कहेंगे डायरेक्ट, तो चलिए डायरेक्ट देखते हैं। Y equal cos tan x square. तो मेरे नालायकों, मैंने कहा है कि जो हमारा पहला फलन हो, बाएं से चलना है, बाएं से चलो, पहले कौन मिलेगा? कॉस। चढ़ जाओ कॉस की पीठ पर, बाकी सबको भूल जाओ, उसके आगे क्या लिखा हुआ है उसे सिर्फ अपने दिमाग में, अपनी कल्पना में मानो कि वो रहा यक्स और कुछ नहीं है वो। तो पहले कॉस को निपटाओ, तो कॉस का होता है माइनस साइन। अब इसके साथ जो एंगल्स लिखा हुआ है वो ऐसे ही लिख दो। आगे क्या जाएंगे तो आगे क्या मिलेगा? ब्रैकेट मिल रहा है। पहले देखो ब्रैकेट पे कोई पावर तो नहीं लगी है। अगर पावर लगी है तो वो, वो जो इतना फलन है वो बीजगणितीय फलन के रूप में है, और अगर पावर नहीं लगी है तो ब्रैकेट को लांघ जाओ, अंदर घुसो, तो अंदर घुसने पे कौन मिलेगा? टेन। अब टेन का फलन, जो टेन का चर है वो एक्स स्क्वायर है, तो उसे भी इमेजिन इमेजिन करो, कल्पना करो कि वो एक्स के टर्म में है, तो टेन का सेक स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो गया। अब और आगे जाओ तो आगे जाने पे एक्स स्क्वायर मिलता है, तो एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो गया। तो अब वैल्यू लिख सकते हो minus two x sine sec square x, sequence में कर देते हैं x, x square sine tan x square.
ठीक है, ये डायरेक्ट करने का तरीका। जब हम बड़ी सवालें कर रहे होते हैं तो वहां पे हम इस तरीके से डायरेक्ट कर देते हैं। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है हमारा y equal tan a x plus b की पावर हाफ। तो ठीक है भैया चलते हैं, y equal tan, अब क्या कहा मैंने, इतने को t मान लेते हैं, a x plus b equal t, इसकी पावर हाफ इक्वल टी हो गया। तो अब यहां पे ये बन गया टेन टी। अब d y by d x equal d tan t upon d x. तो भाई ऑपरेटर चेंज करना है तो यहाँ पे d t by d t का मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये हो गया d y by d x equal d by d t of tan t into d t by d x. तो चलो पहले को निपटाओ, टेन का सेक स्क्वायर टी निपट गया into d t by d x. अब सेक स्क्वायर टी का क्या करोगे, टी की वैल्यू रखो और क्या करोगे, sec square a x plus b whole power half into d a x plus b whole power half by d x. तो यहां अल्जेब्रिक फंक्शन आ गया, बीजगणितीय फलन आ गया, लेकिन बीजगणितीय फलन में ब्रैकेट के ऊपर घात लगी है, छूना नहीं मारेगी लात, तुरंत धराशायी। तो ए एक्स प्लस बी को फिर से कुछ एज्यूम करो एक सिंगल पावर सिंगल चर में। तो यहां पे हम मान लेते हैं कि a x plus b equal p, t तो मान चुके हो। अब ये हो गया sec square a x plus b power half into d p to the power half upon d x into d p बटी डी पी। अब यहां पे फिर से इंटरचेंज, फिर से बदलाव, sec square a x plus b whole power half into d p की power half by d p और into d p by d x. तो भैया किसी की घात अगर बीजगणितीय फलन में किसी की घात लगी हो तो क्या करते हैं, घात पीछे लाते हैं और उसकी घात में एक घटा देते हैं। तो ये हो गया sec square a x plus b whole power half into one by two p to the power minus half. जब एक बटे दो में से एक घटाओगे, एक बटे दो माइनस एक, तो दो इकन्नम दो में से एक गया माइनस एक बटे दो, समझ में आया, into d p by d x. तो भाई वैल्यू वापस लाओ, वैल्यू वापस लाने के लिए sec square a x plus b whole power half into one by two. अब पी की वैल्यू कितनी है आपकी, ए एक्स प्लस बी, whole power half minus half into d p by d x माने d a x plus b by d x. भैया अकेला हो चुका है। अब इसे लिखेंगे sec square a x plus b पूरे की पावर एक बटे दो, और ये जो एक बटे दो है <clears throat> इसको आप आगे ले लो और यहां पे इसकी घात ऋण में, अगर इसे बटे में ले जाओ तो इसकी घात धन में हो जाएगी, ए एक्स प्लस बी और पूरे की घात एक बटे दो इंटू, अब ये जो चर है इसको लिखो, कांस्टेंट को किनारे करो, डी बाई डी एक्स को वितरित करो, अंदर ले जाओ, a d by d x of d x plus b d one by d x. अचर का avkalan नहीं होता है, वहां पे वन रखते हैं। अब ये हो जाएगा एक बटे दो sec square a x plus b whole power half upon a x plus b whole power half into, अब यहां पर ए जो है ऐसे ही रहेगा, इसका वन हो गया और बी इंटू जीरो हो गया। तो ए का एक में गुणा करो ए आया, और बी का जीरो में गुणा करो जीरो हुआ। ए में बी को जोड़ेंगे, ए में जीरो को जोड़ेंगे तो ए आएगा, तो ये हो गया a by two sec square a x plus b whole power half upon a x plus b की पावर हाफ। ठीक है, ये अवकलज मिल गया। अब डायरेक्ट देख लेते हैं, मजा तो उसी में आता है ना, एक लाइन में हो जाता है, करना नहीं पड़ता। चलो d tan a x plus b whole power half by d x. तो मेरे लाडलों देखो, पहले टेन के आगे जो है भूल जाओ क्या है, सिर्फ उसे मानो यक्स है, तो टेन एक्स का होता है सेक स्क्वायर एक्स, लिख लिया भैया sec square a x plus b whole power half. उसके बाद आगे पहुंचे तो ए एक्स प्लस बी है, अब ए एक्स प्लस बी जो है ब्रैकेट में बंद है और ब्रैकेट के ऊपर पावर लगी है, पावर लगी है तो छूना नहीं है, पहले पावर का करना है। तो पावर क्या होगी, मल्टीप्लाई वन बाई टू, पहले पावर लाएंगे, फिर ए एक्स प्लस बी को आपको दिमाग में रखना है जैसे एक्स की घात एक बटे दो लिखा हुआ है ऐसे, ना कि पूरे की घात। तो आप क्या करोगे, एक बटे दो पहले लाओगे, फिर उसके बाद जो फलन है उसे लिखोगे और उसकी घात में एक घटा दोगे तो माइनस एक बटे दो। अब अंदर चले जाओ, जब अंदर जाओगे आप तो अंदर जाने पर यक्स का एक होता है, ब्रैकेट के अंदर चले गए, यक्स का एक हो गया और आप जानते हो अचर पद का जीरो होता है। तो भैया आप मिला के लिख दो इसको, ए का वन में मल्टीप्लाई ए हुआ, उसमें जीरो ऐड करेंगे तो ए हो गया, और एक बटे दो मानी a by two sec square a x plus b whole power half upon a x plus b की घात एक बटे दो है, ऋण में है, इसे नीचे ले जाएंगे तो ये धन में हो जाएगी। इस तरीके से हमारा avkalan हो गया।
चलिए एक बार आपको फिर से समझा देते हैं। अगर यहां पर जैसे tan A x plus B की घात एक बटे दो लिखा हुआ है, तो भैया ये जो आगे लिखा हुआ है भूल जाओ दिमाग में कि ये क्या है, सिर्फ उसे आप अपनी कल्पना में यक्स मानो, एक सिंगल टर्म मान लो बस। तो टेन का क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर यक्स। अब सेक स्क्वायर तो आपने लिख लिया, साथ में एक्स मत लिख लेना भूल के, जो यहां लिखा है उसे ही लिखना है। अब आगे बढ़े तो आगे बढ़ने पे क्या मिलता है, ब्रैकेट में ए एक्स प्लस बी पूरे की घात एक बटे दो। तो हमने कहा था ब्रैकेट के ऊपर चढ़ जाओ, लेकिन चढ़ने से पहले उसकी घात उठा के दूर फेंको, नहीं मारेगी लात। तो घात के लात सहने से अच्छा है पहले घात को सेट कर रहे हैं, तो घात एक बटे दो हो गई। अब एक बटे दो के बाद पहले आगे ले आए, अब क्या बताया गया कि बीजगणितीय फलन में अगर घात लगी है तो उसका आध, उसमें एक माइनस करते हैं, तो जब एक माइनस करोगे एक बटे दो ऋण एक, तो आपके पास बचेगा माइनस एक बटे दो, यहां पे लगा दिए। अब अंदर घुस गए, अंदर घुसने के बाद ए है, उसका गुणांक यक्स है, तो यक्स का avkalan एक होता है, तो ये ए गुणे एक हो गया, और बी ये अचर पद है तो अचर पद का गुणांक जो अचर पद का avkalan जीरो होता है, तो यहां पे हमने जीरो रख दिया। अब इसे इवेल्युएट कर लेंगे, क्रम पे लगा देंगे, पहले ए गुणे एक तो ए हुआ, जीरो जोड़ा तब भी ए आया, एक बटे दो से गुणा किया ए बाई टू, ये वाला फलन हमारा यहां आया, और इसको हम बटे में ले गए क्योंकि इसकी घात ऋण में थी, बटे में ले गए तो धन में हो गई। ठीक है, तो इस तरीके से हम सॉल्व करते हैं त्रिकोणमिति फलन। अभी आगे बहुत कुछ बाकी है, यहां पर हम बेसिक्स सीख रहे हैं कि किस तरीके से हम करते हैं। इसके बाद हम चैप्टर वाइज सवालों को निपटाएंगे, हर चैप्टर को टच करेंगे और आपको इस लायक बनाएंगे कि आप ज्ञान रूपी पंखों के सहारे जिंदगी रूपी आकाश में उड़ान भर सके। आपकी उड़ान में जितना भी हम योगदान कर सके वो मेरा भाग्य होगा, और आप कितना ले सके वो आपका भाग्य होगा। अच्छे बने, पढ़ते रहें, ज्ञान को प्राप्त करते रहें और ज्ञान को आगे बढ़ाएं, यह परंपरा चलती रहे, इसलिए नियमित रूप से पढ़ते रहें, अपने समय को बर्बाद मत करें। याद रहे, इस उम्र में पढ़ना ही आपका सबसे अहम काम है। ध्यान रखिएगा, हर उम्र के काम बटे हुए हैं और इस जो ठीक समय पर ठीक काम नहीं करता वो जिंदगी में सफल नहीं हो सकता। तो सफल होने के लिए इस उम्र में आपका सबसे मुख्य काम है पढ़ना, तो पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।